दुष्ट से दूर रहो दुष्ट और दुर्जन की छाया से हमें बच कर रहना चाहिए तो आईए दुष्ट से दूर रहें और साई के ग्यान का गायन एवं परायन करें सुनो कथा यह गौर से जिसमें ग्यान अपार निर्जन कानन बहर ही कल-कल सरिता धार बहता सरिता नीर में धिंसक बिच्छुएक धिच कोले ठाखा रहा लहरों बीच अनेक जलतल पर रहता कभी कभी डूबता नीर देज थपेड़े मौत के थी स्थिती घंभीर जीव मौत से जूजता बना दया का पात्र दूर रहो तुम कश्ट से यह कहता है शास्त को ही आए पास तो बिच्छु मारे डंके कौन बचाए अब उसे खोकर तेरी शंक किसी विशयले जीव को देखे जब इनसान जाए कभी न पास वो इतना निश्चित मान लोग देख कर छोड़ते होते उससे दूर भाग्य भरों से जिन्दगी रहे सदा मजबूर एक संत सा आदमी मन में दया अपार बिच्छु को वह देखता हिलते करवातार जीवन रक्षा के लिए करता है वहकाम बिच्छु को उसने लिया तलहत्ती पर खाम जल के तेज प्रवाह से किया जीव को मोत यही संत की संतता दया भाव से यूत जीवन रक्षा हो गई बचे बिच्छु के प्राण देख दुष्ट की दुष्टता भूल गया अहसान पल भर में उसने किया संत हाथ आगात यही दुष्ट की बात है यही दुष्ट की जात संत बचाए गर उसे बार बार दस बार दुष्ट संत को डंक ही मारेगा हर बार दिच्छु अपनी दुष्टता कभी न सकता त्याग खल शठ दुष्ट स्वभाव तो पल में जाता जाग लाख दया कोई करे दुष्ट न बदले भाव दुष्ट रहेगा दुष्ट ही बदल सके न स्वभाव दंश मार न दुष्ट का जन्म जात है कर्म दया दिखाओ लाख तुम फिर भी उसे न शर्म जिसका यथा स्वभाव है उसका वैसा कर्म प्रूर कभी ना हो सके करुना धार से नर्म करे सदा नुक्सा नहीं दुष्ट धूर्थ शठ प्रूर सुन साई का बोध तु रहना दूर जरूर सुन साई का बोध तु रहना दूर जरूर रहना दूर जरूर रहना दूर जरूर रहना दूर जरूर झाल झाल